राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब हमारे यूटिप चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सावन की कथा और सावन के प्रत और पूजा का महत्व पताएंगे सावन और देवों के देव महादेब का बहुत गहरा नाता है सावन का महीना भगवान शिप को अत्यनत प्रिय है भगवान विश्णु के सोजाने के बाद सावन के महीने में रुद्र ही सश्टी के संचालन का कारे देखते हैं इसलिए देश भर में सभी शिम मंदिरों में शद्धालूं की भारी भीर पहुंसती है शिप भगत सावन सौंबार के दिन उबास रखते हैं पुराणों में बताया गया है कि अन्य दिनों की अपिक्षा सावन में शिप की सच्चे मन से पूजा करने पर कई गुनाह लाब मिलता है जो भी भक्त सच्चे मन से सावन सौंबार में शिपजी की पूजा करते हैं उनकी कथा को सच्चे मन से सुनते हैं उसे शिबलो की पूपती होती है साथी उनके सभी पापनश्ट हो जाते हैं शिपजी आपके सभी संकटों को दूर करके जीवन में आनंदवर देते हैं और आज के दिन सावन के सौंबार की कथा सुनने से सिपजी अपने भक्ति की सभी मनुकामनाओं को पूरा करते हैं सावन के सौंबार की कथा इस प्रकार है अमरपुर नगर में एक धनी ब्यापारी रहता था, दूर दूर तक उसका ब्यापार फैला हुआ था, नगर में उस ब्यापारी का सभी लोगमान सम्मान करते थे, इतना सब कुछ होने पर भी बह ब्यापारी अंतर मन से बहुत दुखी था, क्योंकि उस ब्यापारी का कोई प भगवान शिप की ब्रत पूजा किया करता था। सायकाल को ब्यापारी शिप मंदिन में जाकर भगवान शिप के सामने घीका दीपक जलाया करता था। उस ब्यापारी की भक्ती देखकर एक दिन माता पारवती ने भगवान शिप से कहा है प्राणात यह ब्यापारी आपका संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ति होती है प्राणी जैसा कर्म करता है उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है इसके बाप्चुत माता पार्वती नहीं माने उन्होंने आग्रे करते हुए कहा नहीं प्राणात आपको इस प्यापारी की इक्षा ग्रहन करता है आपको इसे पुत्र प्राप्ति का बर्दान देना ही होगा माता पारवती का इतना आग्रय देखकर भगवान शिब ने कहा तुम्हारे आग्रय पर मैं इस ब्यापारी को पुत्र प्राप्ति का बर्दान देता हूं लेकिन इसका पुत्र 16 वर्स से अधिक बित रहने की बात पताई भगवान के बर्दान से ब्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपाईयों की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया ब्यापारी पहले की तरह सौंबार का बिदीबत ब्रत करता रहा कुश महीने पश्चात उसके घर अती सुन्दर पुत्र उत्पन हुआ, पुत्र जन्म से ब्यापारी की घर में खुशियं भर गई, बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारू मनाया गया, ब्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई, क्योंकि उसे पुत्र की अलपाईयों के रहसे का पता था, यह रहस घर में किसी को नहीं मालूम था, बिद्दान भ्रामणों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा। जब अमर बारे वश्का हुआ तो सिक्षा के लिए उसे बारांड सी भीजने का निश्चे हुआ व्यापारी ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा अमर को सिक्षा प्राप्त करने के लिए बारांड सी छोड़ाओ। अमर अपने मामा की साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया। रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रात्री बिश्राम के लिए ठहते वहीं यग्य करते और भ्रामणों को भोजन कराते थे। लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे। उस नगर के राजा की कन्या के विभा की खुशी में पूरे नगर को सजाया कया था। निश्चे समय पर पारात आ गई लेकिन बर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काना होने के कारण बहुत चिंतित था। उसे इस बात का भैस अता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वह बिभा से इंकार ना कर दे। इससे उसकी बदनामी होगी। बर के पिता ने अमर को देखा तो उसकी मश्तिश्क में एक बिचार आया। उसने सूचा क्यों ना इस लड़के को दूला बनाकर राज़कुमारी से बिभा करा दूँ। बिभा के बाद उसको धन दे का बिदा कर दूँगा और राज़कुमारी को अपने नगर में ले जा बरके पिता ने इसी संबंध में अमर और दीपचंद से बात की दीपचंद ने धन मिलने के लालच में बरके पिता की बास्विकार कर ली अमर को दूले के बस्तर पहना कर राजकुमारी चंदर का से विभा करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन दे कर राजकुमारी को बिदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओरनी पर लिख दिया राजकुमारी चंदर का तुम्हारा विभा तो मेरे साथ हुआ था मैं तो बारार्सी में शिक्षा प्राप्ते करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव्युवक की पत्नी बनना पड़ेगा वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओरनी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने काने लड़के के साथ चाने से इंकार कर दिया राजा ने सब बातें जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीप चंदी के साथ बारारसी पहुँच गया अमर ने गुरकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब अमर की आयू सोले पुर्ष पूरी हो चुकी थी तो उसने एक यग्य किया यग्य की समाप्ती पर भ्रामनों को भोजन कराया और खूब अन बस्तर दान किये राज को अमर अपने सैन कक्ष में सो गया शिप के बर्दान के अनुसार शैना वस्था में ही अमर की प्राण पखेडू उर गय सूर्यदय पर मामा अमर को मरत देखकर रोणे बीटने लगा आस-पास के लोग भी एकरत्व होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोणे बिलाब करने के स्वर समीब से गुजरते हुए भगवान शिप और माता पार्वती ने भी सुने माता पार्वती ने भगवान से कहा प्राणनात मुझसे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस बेक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें भगवान शिप जी ने माता पार्वती जी के साथ अदर्श रूप में समीब जाकर अमर को देखा तो पार्वती जी से बोले पार्वती यह तो उसी ब्यापारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू तो पूरी हो गई पार्वती जी ने फिर भगवान शिप से निवेदन किया हे प्राणनात आप इस लड़के को जीवित करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मत्यु के कारण रोर रोकर अपने प्राणों का त्याग कर देंगे इस लड़की का पिता तो आपका परम भगते है वर्षों से सौंबार का ब्रत करते हुए आपको भोग लगा रहा है पारवती जी के आख्रे करने पर भगवान श्रिम ने उस लड़के को जीवित होने का वयदान दिया और कुछ ही पल में भेट जीवित होकर उठ बैटा शिक्षा समाप्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की ओच चल दिया दौनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवा हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया समीब से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयोजन देखा राजा ने अमर को तुरंत भहचान लिया यगे समाप्त होने पर राजा आमर और उसकी मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर भावसा धन बस्ते देकर राशकुमारी के साथ बिदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सैनिकों को भी साथ भेजा दीप चंदने नगर में पहुंसते ही एक दूद को घर भेज कर अपने आगमन की सूचना भेजी अपने बेटे अमर के जीवित बापस लोटने की सूचना से ब्यापारी बहुत प्रसन्न हुआ ब्यापारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वैम को एक कमरे में बंद कर रखा था भूंके प्यासे रहकर ब्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की पतिक्षा कर रहे थे उन्होंने पतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की म्रत्यू का समाचा मिला तो दौनों अपने प्राण त्याग देंगे। ब्यापारी अपनी पतने और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुंचा। अपने बेटे के बेभा का समाचा सुनकर पुत्र बधु राज़कुमारी चंदरका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। उसी राद भगवान श्रेव ने ब्यापारी के सपनों में आकर कहा हेश रेश थी। मैंने तेरे सौमबार के ब्रत करने और ब्रत कथा सुनने से प्रसन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है। ब्यापारी बहुत प्रसन्न हुआ, सौंबार का ब्रत करने से ब्यापारी के घर में खुशियां लोट आई, सास्त्रों में लिखा है कि जो इस्त्री पूरुष पूरे वर्ष सौंबार का ब्रत रखते हैं, या फिर जो सिर्फ सावन मा में सौंबार का ब्रत बिधीवत करते ह और प्रत कथा को सुनते हैं उनकी सभी एक्षाय पूरी होती हैं भगवाई शिप को प्रसंद करने के लिए किसी भी तरह के खास बिशीर पूजन की आवशक्ता नहीं होती क्योंकि कहा जाता है वह तो भोले हैं और भक्त की मन से की गई छणिक मात्र की भक्ती से ही वह प्रसं हो जाते हैं अगर आप भी भगवाई शिप की भक्ती और क्रपा पाना चाहते हैं तो सावन के सौंबार के दिन इस कथा को अवर्श सुनें इस कथा को सुनें मात्र से ही आप भोले नात को प्रसंद कर सकते हैं भगवाई शिप प्रसंद होकर अपने भक्तों की सभी मनोकाम को पूर करते हैं और अपने भक्तों को सबीं संकतों से मुक्ति दिलाते हैं तक उम्मीद है आपको iemeरी वाएं पसंद आई हुगी हमारी वीडियो को लाइक करें हमारी वाएंड के अपने फ्रेंड्स और रुस्तेदारों में जाधा से जाधा शेयर करें जिससे भेबी इसका लाप उठा सके और हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल के सी राधी किशना शिंगार को सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक्स फर वचिंग राधी राधी